इसका अपना जैनुवन सिस्टम होता है इसमें विंडो सैवन और इसनल है यह इसका डिलीट हो गया है तो इसे हम रिपेर कैसे करना है चीश में रिंस्टोल कैसे करना है इसका अपरीटिंग सिस्टम तो मैं दिखाता हूँ देखिए अब किप्यूट से थे करने के लिए बटन दोता है कीज होते है चाए क्ट्रोल और प्लस डिलीट यह जो लिखा हमें Bias में जाने के लिए बोला जाता है लेकिन इसमें अलग इक system होता है इसका अपना तो उसमें क्या है ते उसमें इसमें हमें P1 से इसके Bias में जाना है यह देकिए मैं P1 ब्रेश करूँगा तो यह हम लोग इसके Bias में आजाएंगे कि एंतरिंग सेत्प आगा बाइस तो देखिए इससे पहले कि क्या है कि इससे हमें इसके हमारी बूट अप्शन सम्में चेंज करनी है या बूट ओप्संड और बीडिनलेंगे करनी है तुट लिसके हम बाय साथ उसमें चले आते हैं बूटिंग option में F12 होता है इसका booting option F12 हमें press करना है restart करते ही तो देखे यह entering boot menu में आ गया हम लोग तो हमारे मेरे पास देखे यह मेरा इसका जो है bootable pen drive है मेरा scan disk का हमें इस पर चूज कर लेनी है send disk पर आके हमें enter कर देना है तो देखे यह अब यह boot हो रहा है मेरी pen drive से bootable pen drive है इसके बाद देखिए हमें agt यहाँ पर next पर click करना है install now I accept the license terms next देखिए यहाँ पर दो options होती है upgrade install windows and key file settings हमें key files नहीं रखनी है जो पुरणन डाटा वो बहता है कि c drive में document पड़ा है वो चाहिए होता है नहीं चाहिए हमें तो यह custom install window only कर दीजिए इसके बाद देखिए हमारी जिस ड्राइब में विंडो पड़ा है देखिए यहाँ पर लिखा हुआ 97 यह हमारी c drive है इसको दुबारा से एक बार format कर लीजिए प्लीज और इसके बाद से हमें next कर देना है यह क्या next अब देखिए यह इसका यह window है वो इंस्टॉल होने start हो गया है operating system जो इसका है यह start हो गया है खर यहां झार झार रहा है यहिए 5 को